प्रश्पन के दो फ्रेंड्स को एकी लड़के से प्यार हुआ, तो क्या अब इनकी फ्रेंड्शिप सस्टेन होगी? आगे क्या होगा? या आज की हमारी मुवी सोल में, जो 2016 की मुवी है, इसमें हम देखेंगे. अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा, अब इनकी सिदरी के, एक्स्पेंशन स्टार्ट करते हैं. मुवी स्टार्ट होने पर हम अमारी मेन कैरेक्टर से मिलते हैं, जिसका नाम है अंसान. अंसान के फ्रेंट जुलाई ने एक नॉवेल लिखी थी, इस पर एक प्रोड़क्शन गंबनी मुवी बनाने वाली है, वो जुलाई को ढूर नहीं पा रहे थे, तो इसी वज़े से अंसान से कॉन्टैक करते हैं, अंसान कहती कि जिस लटकी की बारे में बूक में लिखा वो यहाँ जूट कह रही थी, इसके बाद जब वो ट्रेंड में ट्रावल कर रही थी, तो उसका फ्रेंट जैशिंग उसे मिला, यह लास्ट टाइम मिले थे तो अंसान की शादी होने वाली थी, पर वो कहती है कि मैंने बेक अब हो गया, जैशिंग उससे और भी बात ये कर लाने के लिए सब को स्कूल में पनीश किया गया, फिर यह दोनों गई और बिल्डिंग का फायर अलम बजा देती है, इसी तरीके से मिश्चिय उसकरते हुए, इन दोनों की फ्रेंडशिप बहुत ही काड़ी हो गई थी, जुले हमेशा अंसान को अपने घर लेकर आती थी, क्योंकि अंसान के फादर नहीं है, यह दोनों इतने अचे फ्रेंश थे, तो एक साथ बात भी लेते थे, जुले की मदर को पता नहीं था कि अंसान के फादर नहीं है, यह मदर को सुनकर बहुत ही बुरा रखता है, अंसान की मदर हमेशा बिजनेस ट्रिप के लिए जारा द सेट थी उसके लाइफ में कितने भी प्रॉलम हो पर वो जब जुलाई के साथ होती थी तो दोनों बहुत ही एंज़ॉय करते थे इन्होंने कही पड़ा था कि अगर एक दूसरे के शैड़ो में स्टेप करेंगे तो हमेशा पूरी लाइफ में एक साथ रहेंगे ये दोनों हमे लोग फैमिली दोनों बहुत ही लगते थे इसे लाइफ परफेक्ट हो की यहाँ बातों बातों में जुलाई ने का कि उस एक लड़का बहुत ही पसंड है ये सुनने के बाद अंसान उसे प्रोटेक करना चाहती थी कि उसका दिल ना तूटे नेक्स डे डारेक्ली वो उस लड़के को ढूंटी है इसी लड़के का नाम था जैमिंग ये हैंसम है तो अंसान उसके बाँ जाती है और कहती है तुम हैंसम हो बहुत सारी लड़के तुमें भाव देती होंगी पर मैरे फ्रेंड को तुम पसना आयो उसे मना मत करना ये एक तरीके से धम की थी जैमिंग इस बात से इंट्रीक्ट हो गया अंसान जहाँ भी जा रही थी उसका वो पीछा करता है फाइनली अंसान अपने एक बॉइफरेंड के साथ वहाँ से चली गई आज के दिन लाबरेरी में जैमिंग से जुलाई मेली ये एकजाम में एक दुसरे के आगे पीछे ही बैटते थे तो बुक्स के रिलेटर ज़रा डिसकस करते है जुले को एक बुक मिल ने रही थी तो जैमिंग ने उसे दिलाने के लिए मदद करती है जुले उसके पास आई उसके गाल पर किस करती है इसके बाद ये दुनों कपल बन गए थे जुले जैमिंग की भी शैडो में चलती है यानि क्यों उसके साथ हमेशा रह सके एक दिने दोनों हैंग आउट करते हुए अंसान के पास आया अंसान एक बार में काम करती थी और यही पर उसका बॉइफ्रेंड भी प्लेग करता था जुलाई जरा वाश रूम गई तो जैय शिंग और अंसान ने दोनों बात करते है अंसान जैमेन से पुछती है तुम्हें जुलाई में क्या अच्छा लगता है जैमेन कहता है कि मुझे उसमें सब अच्छा लगता है जुलाई कहती कि यह सब क्या है अंसांग ने का कि वो मुझे बहुत ही प्यार करता है वो चाहता है कि मैं भी उसके साथ कंट्री खुमूँ जब तक मैं उसे हा नहीं कहती तब तक हर सौंग वो मुझे टेडिकेट करने वाला है इसके बाद अगले दिन ये सब मिलकर माउंटन के टेंपल पर जा रहे थे माउंटन जर्दे जर्दे जुले बहुत ही ठक गए वो कहती है तुम दोनों आगे जाओ वो जरा आराम करकर उपर आएगी वो दोनों फिर उपर जाकर प्रे करते है अंसांग ने जैसें से का कि तुम बहुत ही अजीब हो तुम गौड पर बिल्यू नहीं करते पर फिर भी चलते जलते इतनी उपर आए जैसें कहता है कि अगर आप बिल्यू नहीं भी करते फिर भी आपको रिस्पेक देनी चाहिए उसने अपने गले से लॉकेट निकाला वो कहता है कि जब मैं छोटा था तो बहुत बीमार बढ़ गया था मेरी मदर ने प्रे करकर मेरे लॉकेट लाया था इसके बाद मैं ठीक हो गया तो इसी वज़े से यह हमेशा अपने पास से लॉकेट रखता है ये रॉकेट देखते हुए अंसांग उसके बहुत ही पास आ गई थी उससे दूर जाने की कोशिश करती है पर जैशिंग उसका हाथ पकड़ लेता है इस मुमेंट की बाद ये दोनों बाहर आए और जुले उनका बाहर वेट कर रही थी ये दोनों थोड़े से डर जाते है और जिस तरीके से जुले बिहेव कर रही थी इससे पदा चलता है कि उन्होंने इन दोनों को देख लिया है फिर विव डिसाइड करती है कि इस बात को इनोर करेगी इस दिन के बाद अंसांग ने डिसाइड किया कि अपने बॉइफ्रेंड के साथ चली जाएगी रेलवे स्टेशन पर जाते वग जुले और अंसांग ने दोनों बहुत ही इमोशनल हो गई थी अंसांग जुले से कहती है कि वो मुझसे बहुत ही प्यार करता है जुले ने भूजा कि अगर उसने एक दिन तुमसे प्यार करना बंद कर दिया तो क्या करोगी अंसांग कहती कि मैं तुम्हारे पास आ जाओंगी तुम तो हमेज़ा मुझसे प्यार करती रहोगी ट्रेन स्टार्ट हुई ट्रेन के साथ सा जुले भी भाग रही थी तभी उसने अंसांग के गले में जैशींग का निकलेज देखा ये बात अंसांग ने भी रियलाइस की वो जुले से कहती है अगर तुम चाहो तुम्हें रुख सकती हो पर जुले बहुत ही हर्ड हो गई थी वो जैमिंग से बहुत प्यार करती है और अंसांग के लिए उसे छोड़ नहीं सकती तो इसलिए उसने उसे जाने दिया इसके बाद जुले और अंसांग की लाइफ बहुत ही अलग-अलग थी अंसांग अपने boyfriend के साथ अलग-अलग cities में घुमती थी तो जुले ने अच्छी university में admission लिया था वो और जे मिंग एक ही university में गए जुले भी अपनी life में चाहती थी कि अंसांग की तरह अलग-अलग places घुमें पर उसके जाने के बाद उसे लगता है कि उसे stable life जीनी चाहिए वो और भी थोड़ा time गुजर चुगा था अंसांग के boyfriend ने उस पर cheat किया तो उसे छोड़ कर वो अकेली घुमने के लिए चली जाती है अलग-अलग places पर new friends बनाते हुए new new places घुमती है parallel में जुले के parents उसे जैशिंग से शादी करने के लिए pressure कर रहे थे उन्होंने तीन साल बाद शादी करने का decide कर लिया और थोड़ा time गुजरा और जुले को पैंग में job मिल गया था अंसांग की mother की date हो जाती है जुले को job मिलने के बाद वो बहुत ही stable life जीने लग गई थी जैशिंग है नहीं जाता उसने decide क्या था कि अलग country में जाकर अपनी masters करेगा वो जुले को promise करका जाता है जब दो साल बाद वो लोटेगा तो एक दोनों शादी कर लेंगे जैमिंग की जाने से जुले बहुत हार प्रोकन हो गई थी वो जब घर पर आई तो अंसांग उसका wait कर रही है अंसांग भी अपनी life से अलग-अलग places घूम कर दंग आ चुकी थी ये दोनों एक दुसरे को कले लगा कर बहुत रोते हैं इतने दिनों के बाद फिर से मिलने के बाद बात करने के पाद दोनों के face पर smile फिर से वापस आ गई अंसांग के पास जादा पैसे नहीं थे वो एक घटिया से hotel में रहने वाली थी पर अंसांग उसे एक अच्छा सा room book कर देती है बाद में एक जगा पर वो डिनर के लिए आया अंसांग गहती है कि आज मैं ही पे करूंगी अंसांग ने का कि life तुम्हें अच्छी या बुरी सारी चीज़े देती है तुम्हें उसे accept करना पड़ता है अंसांग के बाद जादा पैसे नहीं थे तो खुद salad ले रही थी तो इस बात पर जुले को गुसा आ गया वो गहती कि मैं पे कर दूंगी जादा वरी मत करो हम दोनों को इस तरीकी से चीज़ों को बाट लेने की जरुवत नहीं है अंसांग ने का तुमने बहुत सालों पहले इस सब को चीज़े बाट ली थी इसका मतलब जुले ने उसे जाने दिया था इसे के बारे में वो बात कर रही थी जुले भी गुसा होगे वो गहती है तुमने भी मेरे लिए जो भी लेटर लिखा उसके नीचे हमेशा तुमने जैशिंग के बारे में पुचा था उसने तुम्हे जो लॉकेट दिया था ये तुम अभी भी पहन रही हो इन सब बात्तों की वज़े से इन दोनों में फाइट होगी अनसांग फिर गुस्से में यहाँ से चली जाती है इस सीन के बाद और भी थोड़ा सा टाइम गुजर चुका है एक ओफिस में जैशिंग और अनसान मिलते है अनसांग अपनी प्रिवेस लाइफ से तंग आ चुकी थी तो यहाँ पर उसने एक स्टेबल जॉब ले लिया था वो गहती कि अब मैं शादी भी करने वाली हूँ उसका बॉइफरेंट मैरिड था पर वो अपनी वाइफ को डिवास देने वाला है उसने जैशिंग से अनसान की बारे में भूचा वो गहता है कि हम दोना सही है कोई भी प्रॉल्म नहीं जैशिंग से मिलने के बाद अनसान जब बहार आई तो एक गाड़ी का एकसिडन्ट हो कहा था यह एकसिडन्ट उसके बॉइफरेंट का हुआ है इस वज़े से वो बहुत ज़्यादा डिस्टब्ट थी पैरलल में हम देखते हैं कि जुले जैशिंग से बात करना जाती थी पर आज कल वो बीजी है तो उसे पूरी तरीके से इग्नोर करता है वो अपनी रिलेशन्शिप को लेकर बहुत ही इंस्यूर हो रही थी वो एक दिन डारेटली जैशिंग के घर पर बोज़ गए तो जैशिंग अनसान को अपने घर लेकर जा रहा था वॉआफ्रेंट के मरने के बाद अनसान हार ब्रोकन थी उसके बास रहने के लिए घर भी नहीं था तो इसलिए जैशिंग ने उसे हेल्प की थी इन सारी बातों से जुले बहुत जादा गुस्ता हो गई थी वो उससे कहे थी कि तुम्हें क्या लगता है जैशिंग तुमसे प्यार करता है उससे सिर्फ मैं ही अच्छी लगती हूँ जिस तरीके से तुम्हारी लाइफस्टाइल थी उस lifestyle में किसी भी आदमें तुमसे प्यार नहीं किया वो सिर्फ तुम्हारे यूज कर रहे थे इस world में तुम्हें कोई भी प्यार नहीं करता तुम मेरी friend थी, मैंने तुम्हें सब कुछ दिया पर तुम मुझे से मेरा प्यार नहीं चीन सकती इसके बाद जुली ने जैसिंग से बात की कहती है, मैं एक मन तक तुम्हारा वेट करूँगे अगर तुम वापस आये तो हम शादी करेंगे और नहीं आये तो ठीक है आज राज जैसिंग अपने माइंड को clear करने के लिए running कर रहा था अनसांग भी उसके साथ आये जैसिंग ने उसे कहा कि आप में तुमसे नहीं मिल सकता हम दोनों को बहुत पहले स्टॉप हो जाना चाहिए था अनसांग ने फिर जैसिंग का लॉकेट उसे वापस कर दिया और वो यहाँ से चली जाती है हम मूवी को फिर से प्रेजर में देखते है यह जो स्टोरी अब तक चल रही थी यह जुले ने लिखी हुई है और अनसांग उसे पढ़ रही थी वो पढ़ते पढ़ते ही सोच आती है तब ही हम देखते है कि अनसांग की डॉटर उसके पास आई यह लैपटॉप को बन कर देती है फिर से हमारी फ्लैश बैक में स्टोरी कंटिनू होती है इनके जगड़े के बाद जैशिंग जुली से मिलने के लिए आया वो गहता है कि मैंने एक अपार्मेंट ट्रेंड की है मैं चाहता हूँ हमेशा पूरी लाइफ तुम मेरे साथ ही रहो जुली ने कहा कि यह सब बहुत ही एक्सपेंसी होगा जैशिंग अपना अकाउंट से दे देता है कहता है मेरा सब कुछ अब तुमारा ही है इसके बाद इतनों बहुत खुश थे इनके शादी का डे आया पर जैशिंग वहाँ से भाग गया था इससे जुली को बहुत ही शौक लगा पर वो अपनी लाइफ के साथ अब कुछ भी कर सकती थी फ्री थी वो डिसाड करती है कि उसे भी अंसांग की तरह खुम कर आई थी इस सारे प्लेसेस पर जुली खुमती है फाइनली एक दिन वो अंसांग से मिलने के लिए आई अंसांग का अब भी एक स्टेबल जॉब है एक अच्छा घर है जहाँ आपर उपने बॉइफ्रेंड के साथ रहती है ये दोनों शादी भी करने वाले थे उसका बॉइफ्रेंड भी बहुत ही स्वीट था ये दोनों मिले हैंग आउट गया और इसके बाद जुले यहाँ से चा रही थी अंसांग चाहती थी कि जुले उसके साथ ही रूखे और जुली चाहती थी कि अंसांग उसके साथ वर्ल्ड खुमे पर यह पॉसिबल नहीं था इसके बाद फेसे प्रेजेन में अचानक से जैशिंग को अंसांग की डॉर्टर को कॉल आता है यह दोनों कैफे में मिले अंसांग की डॉर्टर जैशिंग से बुछती है क्या तुम मेरे फादर हो मेरे मदर ने जो भी लेटर्स लिखे इसके नीचे तुमारे बारे में उसने पूछा हुआ था जैशिंग को यह बात बहुत ही फणी लगती है अंसांग के डॉर्टर ने उसे एक बुग दिखाए यह कहती है कि मेरी मदर ने लिखा है जैशिंग कहता है कि तुमारे मदर ने ने उसके फ्रेंड जुले ने लिखा है अंसांग की डॉर्टर कहती है कि नहीं मेरी मदर जुले के नाम से लिखती है इस बात से जैशिंग को शौक लगा और तभी यहाँ बर अनसांग आ गई थी अनसांग की डॉटर को घर पर छोड़ने के बाद यह दोनों बात करते है जैशिंग कहता है तुमने नौविल में जो एंडिंग की है यह ज़रा अलग की है अब सच क्या हुआ यह मुझे बता अनसांग उसे कहती है कि जब जुली मुझे मिलने के लिए आई थी तब उस वक्त वो प्रिगनन थी एक्च्वल में जैशिंग वेडिंग से भाग गया क्योंकि जुली ने उससे कहा था जुली ऐसे आदमे के साथ नहीं रहना चाहती थी जो उससे पूरी तरिके से प्यार नहीं करता उस दिन जुली और अनसांग ने सारी जिसों पर बात की थी जुली कहती कि मुझे हमेशा से पता था तुम दोनों एक दुसरे से प्यार करते हो मैं बहुत ही selfish थी मैंने तब बहुत ही hate कया था पर अब नहीं करती अंसांग ने पूछा कि तुम अब यहां क्यों आई हो वो गहती कि जब मुझे पता चला कि मैं pregnant हूँ तो अपना सा मुझे सिर्फ तुमारे पास आना ही लगा इन दोनों ने एक दुसरे को माफ कर दिया था इसके बाद जुले की डिलेवरी होने तक ये दोनों एक साथ रही बेबी की डिलेवरी की बाद जुले अचानक से वहाँ से चली गी उसे call करकर गहती है कि वो अलग live चाहती थी वो बेबी के साथ stuck नहीं रहना चाहती को बर दिया तब ही उसके डेथ हो गई थी उस दिन अनसांग बहुत रोई थी वह अपने फ्रेंड को इस तरीके से साड एंडिंग नहीं देना चाहती थी वह अपने माइड में अपने फ्रेंड को हमेशा फ्री देखती है, अलग-अलग प्लेसेज घुमता हो खुछ देखती है, तो इसी वज़े से अपने नॉवेल में उसने जुलई को एक हैपी एंडिंग दी, ये नॉवेल एक तरीके की उसकी मेमरी में उसने लिखा था, वो फाइनली अपने नॉवेल में लिखती है, कि हम दोनोंने एक दुसरे को जीने का तरीका सिखाया, अंसांग लिखती है, कि मैंने जुलई को सिखाया, कि फ्री कैसे रहते हैं, उसने मुझे सिखाया एक स्टेबल लाइफ क्या होती है, अंसांग आज भी अपनी शाड़ो में जुलई कोई पाती है, वो हमे झाल झाल ठाल झाल